हेलो एवरीवन, आज आपको दुनिया के कुछ इंपॉर्टेंट देश का जो समूह है उसके लिए एक स्पेशल नाम रखा जाता है, उसको थोड़ा क्लियर कर देते हैं। देखिए, यूपीएससी और पीसीएस की तैयारी में क्लियरिटी बहुत ज़रूरी है। कुछ ऐसे नाम है लाइक बाल्टिक देश, बाल्कन देश, Latin America, Nordic country, Scandinavian country, Great Britain, तो इनको एक बार हम लोग क्लियर कर लेते हैं एक एक करके। अब सबसे पहले हम लोग बात करते हैं बाल्टिक कंट्री की। इमेज को जो मैप है ना उसको अच्छे से आप लोग देखिएगा तो क्लियर हो जाएगा, और अदर जो भी फैक्ट्स है उसको हम लोग एक एक करके क्लियर करेंगे। यहाँ मैप की ज़रूरत बहुत ज़्यादा है, इसलिए मैप पे कंसंट्रेट कीजिएगा। सबसे पहले ये देखो, ये बाल्टिक सी है ना, तो बाल्टिक सी के पास जो कंट्री है उसमें से तीन कंट्री, जिसमें एक एस्टोनिया है, दूसरा लाटविया है और तीसरा लिथुआनिया है। तो लिथुआनिया, लातविया और एस्टोनिया, ये तीन कंट्री को हम लोग कहते हैं बाल्टिक कंट्री, क्योंकि बाल्टिक के बॉर्डर को शेयर करता है ईस्ट की तरफ से, तो इसको हम लोग कहते हैं बाल्टिक कंट्री। इसी के लिए बाल्टिक का प्रयोग किया जाता है। ये जो बाल्टिक स्टेट है, अगर हम वेस्ट की बात करें, पश्चिम की बात करें, नॉर्थ की बात करें, तो ये ऑलरेडी बाल्टिक सागर से ही घिरा हुआ है। लेकिन ईस्ट में यहाँ पे ये देखो, ये रसिया है, ईस्ट में रसिया है। उसके अलावा नीचे आएंगे तो बेलारूस, आपको ये वाला जो हिस्सा है वो बेलारूस का है, फिर पोलैंड आ जाता है। तो ऐसे करके उसको चारों तरफ से बाल्टिक देशों को कवर कर रखा है। तो बाल्टिक क्लियर हो गया। और एक और बात, इसके अंदर हम लोग डिटेल में भी कुछ नहीं जा रहे, हम लोग कंट्री क्लियर कर रहे हैं, लोकेशन क्लियर कर रहे हैं, ताकि कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। तो बाल्टिक तो चूंकि ईजी है, तो चलिए ठीक है। अब ये कहाँ कहाँ है, देखो फिनलैंड, स्वीडन, नॉर्वे, इसके पास में ये बाल्टिक सागर है। तो आप जब भी देखोगे एटलस पे या मैप पे तो आपको ये क्लियर दिखेगा। इसके बाद दूसरा है बाल्कन कंट्री। ये जो बाल्कन कंट्री है इसको थोड़ा अच्छे से समझ लीजिए, क्योंकि ये एक बंच है जो परेशान करता है। बाल्कन कंट्री की बात करें तो बाल्कन माउंटेन से घिरा हुआ ये कंट्री है। इसके अंदर कुछ अलग भी डाटा आएगा, बट 10 कंट्री जो है ना उसको हम इसके अंदर मोटा-मोटी शामिल करते हैं। उस 10 कंट्री के अंदर थोड़ा इमेज हम बड़ा कर लेते हैं। उस 10 कंट्री के अंदर आप अल्बानिया को उठा सकते हैं, बोस्निया हर्जेगोविना है, बुल्गारिया है, तो अलग-अलग कंट्री है, क्रोएशिया है, कोसोवो है, मैसेडोनिया है, मोंटेनेग्रो, रोमानिया, सर्बिया, स्लोवेनिया।
ये सब जैसे ये है, सर्बिया है, रोमानिया है, बुल्गारिया है, अल्बानिया है, तो ऐसे करके अलग अलग है। लेकिन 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 ग्रीस और तुर्की का भी जो कुछ हिस्सा है उसको भी इसमें माना जाता है। ग्रीस कौन है? ये देखिए यहाँ वाला, ये ग्रीस है ना, तो ग्रीस का भी कुछ हिस्सा और टर्की का भी कुछ हिस्सा, इनको भी बाल्कन कंट्री के अंदर कंसीडर कर लिया जाता है। लेकिन कुछ हिस्से को कंसीडर किया जाता है, ये भी ध्यान रखिएगा। नार्डिक लोग ज़्यादातर यहाँ पे रहते हैं। अगर इस हम पूरे इलाके को देखें, ये पूरा इलाका अगर हम देखें तो इस पूरे इलाके, ये लगभग पाँच लाख पचास हज़ार स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है और इसको हम बाल्कन पेनिनसुला भी कह देते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि इधर भी पानी, इधर भी पानी, इधर भी पानी, इधर भी पानी। तो अब पेनिनसुला क्या होता है? तीन तरफ से पानी से घिरा हुआ, एक तरफ लैंड से जुड़ा हुआ, तो ये दिख रहा है पेनिनसुला वाला, तो इसके कारण इसको हम पेनिनसुला भी कहते हैं। और कैसे घिरा है? तो अगर ईस्ट की बात करें तो काला सागर, ये वाला ब्लैक सी, ईजियन सागर, मरमरा सागर यहाँ पर, ठीक है, उसके कारण। अब साउथ के अंदर तो ये पूरा मेडिटेरियन सी ही है, पूरा भूमध्य सागर ही है। पश्चिम की तरफ आ जाएंगे तो योनियन सागर, एड्रियाटिक सागर, नॉर्थ के अंदर कुछ नदियां हैं। तो ऐसे करके इसका पूरा का पूरा बॉर्डर डिफाइन होता है। इतना ही नहीं, ये तो वाटर बॉर्डर है ना, जिसके अंदर आप ब्लैक सी देखें, मेडिटेरियन सी देखें, एड्रियाटिक सागर देख रहे हैं। इसके अलावा लैंड से भी ये जुड़ा हुआ है, लैंड बॉर्डर भी है इसका। जैसे अगर नॉर्थ की तरफ आप जाओगे तो आपको हंगरी मिलेगा, नॉर्थ ईस्ट की वेस्ट की तरफ आप जाएंगे तो आपको इटली देखने को मिलेगा। तो ऐसे करके अलग-अलग कंट्री के थ्रू इसको कवर चारों तरफ से किया गया है। तो ये है क्या, इसको कहते हैं हम लोग बाल्कन कंट्री, ठीक है। तो बाल्कन कंट्री जो यहाँ पे एक गुच्छा है, इसी गुच्छे के अंदर आपको बाल्कन कंट्री देखने को मिलेगा। एक बार फिर से नाम सुन लीजिए, Albania, Bosnia Herzegovina, Bulgaria, Croatia, Kosovo, Macedonia, Montenegro, Romania, surge, Serbia और स्लोवेनिया, ठीक है। अब आपको दिखाते हैं, अब आपको <laughs> बताते हैं नॉर्डिक कंट्री के बारे में। लेकिन नॉर्डिक कंट्री के पहले स्कैंडिनेवियाई जो देश है उसको देखते हैं। नॉर्डिक कंट्री पहले इसको भी देख ही लो, इसी को देख लो। नॉर्डिक कंट्री के अंदर आप देखिए तो डेनमार्क आपको दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है, डेनमार्क है, फिनलैंड है, आइसलैंड है। अभी देखिए ये स्वीडन है, यहाँ पे फिनलैंड है, ये वाला नॉर्वे है, यहाँ पे आइसलैंड है, और ये दिख रहा है ये डेनमार्क है। इसके अलावा फोरो आइसलैंड, आई ऑलैंड, ऑलैंड और इसके साथ साथ जो ग्रीनलैंड का इलाका है जो ऊपर में है यहाँ, इनको भी शामिल कर लिया जाता है नॉर्डिक कंट्री के अंदर। काफ़ी मतलब ये तो वही इलाका है जो हमेशा लगभग बर्फ से ढका रहता है।
नॉर्थ अटलांटिक अगर करंट यहाँ ना जाए तो ये तो खुले भी ना, खासकर सर्दियों के अंदर। तो ये जो कंट्री है वो नॉर्डिक कंट्री है, अपने ठंडे वेदर के कारण खास करके जाना जाता है। इसके बाद एस्केंडिनेवियाई देश, इसके अंदर क्या अंतर आ जाता है कि नॉर्वे, स्वीडन और जो डेनमार्क है ना, उसको इसमें शामिल कर लेते हैं। ठीक है, नॉर्वे, स्वीडन एंड डेनमार्क को शामिल करते हैं, उसको एस्केंडिनेवियाई देश कहते हैं। इनको शामिल करने के बाद ये एस्केंडिनेवियाई देश हो जाता है। और जब इसमें आगे हम लोग फिनलैंड, आइसलैंड, ग्रीनलैंड, इन सबको जब शामिल कर लेते हैं, फोरो आइस आइलैंड्स, ऑलैंड्स, इनको जब शामिल करते हैं तो यही नॉर्डिक कंट्री हो जाता है। इसके बाद कैरिबियन देश, ये कैरिबियन देश का क्या है चक्कर? कैरिबियन देश, कैरिबियन देश को अच्छे से समझ लीजिए। कैरिबियन देश को लेकर थोड़ा कंफ्यूजन है। कैरिबियन देश का क्या है, यहाँ पे कैरिबियन सी देख रहे हैं आप, तो कैरिबियन सी के आसपास जो देश है दैट इज कैरिबियन देश। कैरिबियन देश अमेरिका का ही एक उप क्षेत्र है ऐसा माना जाता है। कैरेबियन सागर और उसके जो भी आइसलैंड हैं उसके अंदर शामिल हैं। इनमें से कुछ तो कैरेबियन सागर के अंदर हैं, ये वाला, और ये कैरेबियन सागर नॉर्थ अटलांटिक ओशन का पार्ट है, क्लियर। लेकिन, लेकिन कुछ जो है कैरेबियन सागर और नॉर्थ अटलांटिक महासागर दोनों को क्रॉस भी कर जाते हैं और मैक्सिको की खाड़ी, यूकाटन की खाड़ी के अंदर भी चले जाते हैं, ये भी ध्यान रखना है। तो ये क्रॉस कर जाते हैं। और एक और चीज यहाँ प्लेट टेक्टोनिक्स से जुड़ा हुआ है। प्लेट टेक्टोनिक्स से जुड़ा हुआ ये है कि जो कैरिबियन द्वीप है ना, या जो कैरिबियन देश हैं, उनमें मैक्सिमम हमें गलतफहमी क्या होती है कि नॉर्थ इंडिया, नॉर्थ अमेरिका यानी यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में जो नॉर्थ अमेरिका है उसी का, उसी प्लेट का एक्सटेंशन है। प्लेट टेक्टोनिक्स में हमने बड़े-बड़े प्लेट्स पढ़े हैं, साउथ अमेरिका का प्लेट, नॉर्थ अमेरिका का प्लेट। तो हम ये मान के चलते हैं कि नॉर्थ अमेरिका का ये प्लेट है, बट ऐसा नहीं है कि सारे कैरेबियन कंट्री नॉर्थ अमेरिका के प्लेट पर है। एक प्लेट है जिसको कैरेबियन प्लेट कहते हैं। तो बहुत सारी जो कैरेबियन कंट्री है वो कैरेबियन टेक्टोनिक प्लेट पर ही स्थित है और अधिकांश कैरेबियन कंट्री मिडिल अमेरिका को, जो मध्य अमेरिका है, जो जिसको मिडिल अमेरिका या सेंट्रल अमेरिका कहते हैं, उसके साथ बॉर्डर शेयर करता है। कुछ साउथ अमेरिका के अंदर भी है। इसके अंदर कई सारी कंट्रीज हैं, जैसे ये देखिए Dominican Republic, Antigua, Barbuda, Barbados, Dominica, Guyana.
जमैका, हैती, वर्जिन आइसलैंड, ये जितना आइसलैंड आप देख रहे हो, ये सब जितना भी देख रहे हैं ना, ये सब इसी के अंदर है। त्रिनिदाद, ये देखिए त्रिना त्रिनिदाद है, टोबैगो यहाँ पे है। तो ये जितना आइसलैंड देख रहे हो ना आप, ठीक से देख लीजिएगा, हम इसको हटा दे रहे हैं, ये सब कैरेबियन कंट्री के अंदर है, ये सारा का सारा कैरेबियन देश के अंदर आता है। वर्जिन आइसलैंड यहाँ पे है, वर्जिन आइसलैंड देख लीजिए। तो इस तरह से जो भी आप देखोगे ना, प्यूर्टो रिको यहाँ पर है। तो ऐसे करके पूरा का पूरा जो आप आइसलैंड छोटे छोटे देख रहे हैं, 700 से अधिक द्वीप हैं और द्वीप समूह इसके अंदर है। इसके बाद बारी आती है मध्य अमेरिका की, सेंट्रल अमेरिका की। अच्छा, सेंट्रल अमेरिका में ये इमेज नहीं चलेगा, अभी चला देते हैं। सेंट्रल अमेरिका की बारी आती है। सेंट्रल अमेरिका में क्या आपको देखना है, वो आपको ये देखना है कि सेंट्रल अमेरिका नॉर्थ अमेरिका के दक्षिण में, और ये जो ये साउथ अमेरिका है, इधर नॉर्थ अमेरिका है, कि इसको जोड़ने का काम सेंट्रल अमेरिका करता है। सेंट्रल अमेरिका की अगर आप बॉर्डर को देखेंगे ना, ये देखिए मैक्सिको लिखा है, नॉर्थ में मैक्सिको, दक्षिण पूर्व यानी साउथ ईस्ट में कोलंबिया, इसके बाद ईस्ट की तरफ कैरिबियन सागर, ये कैरिबियन है, पश्चिम और दक्षिण की तरफ ये पूरा पैसिफिक ओशन यानी प्रशांत सागर, ये सब इसका बॉर्डर बनाता है। और टोटल सेवन कंट्री, सात देश इसमें शामिल है। सेंट्रल अमेरिका में टोटल सात देश शामिल है। बेलिज यहाँ, दूसरा कोस्टारिका, ठीक है, कोस्टारिका, हिंद, होंडुरास, निकारागुआ यहाँ पे है, होंडुरास, निकारागुआ, इसके बाद पनामा, पनामा यहाँ पर देखिए, अल सल्वाडोर, ग्वाटेमाला यहाँ पे होना चाहिए, अल सल्वाडोर यहाँ पे है, ग्वाटेमाला हो गया, ये कोस्टारिका देखिए यहाँ पे, ठीक है, ग्वाटेमाला दिया है कि नहीं, हाँ ग्वाटेमाला है ना यहाँ पे, देखो ये ग्वाटेमाला, ये ग्वाटेमाला सिटी। तो बेलीज हो गया, कोस्टारिका हो गया, यहाँ पे कोस्टारिका है, एल सल्वाडोर हो गया, इसके अलावा ग्वाटेमाला, एल सल्वाडोर, होंडुरास हो गया, निकारागुआ हो गया और पनामा हो गया। ये टोटल सात हैं जो नॉर्थ को साउथ अमेरिका से भी जोड़ते हैं। इसके बाद लैटिन अमेरिका, लैटिन अमेरिका ये जो एक वर्ड है ना, ये बड़ा ही कंफ्यूजन वाला है। आखिर लैटिन अमेरिका कहाँ है, किसको लैटिन अमेरिका कहते हैं? तो पता है लैटिन अमेरिका जब आप पूछोगे तो कंफ्यूजन यहाँ ज़्यादा है, और अधिकांश आप में से ये जानते होंगे कि लैटिन अमेरिका जो मिडिल अमेरिका या सेंट्रल अमेरिका है ये वाला हिस्सा, या जो साउथ अमेरिका ये वाला हिस्सा, इसको हम लोग लैटिन अमेरिका कहते हैं। बट ये कहना सही नहीं है। लैटिन अमेरिका को एक तो डिफाइन करना मुश्किल काम है, लैटिन अमेरिका नॉर्थ अमेरिका यानी नॉर्थ अमेरिका को उठाइए, कैरिबियन उठाइए, ये उठाइए, इसके साथ ही दक्षिण अमेरिका, ये पूरे इलाके में ही फैला हुआ है लैटिन अमेरिका। लगभग 19 इसके अंदर संप्रभु राष्ट्र हैं, गैर संप्रभु में प्यूर्टो रिको भी शामिल है। अब यहाँ पे जो लैटिन अमेरिका है ना, वो बेसिकली लैटिन अमेरिका को डिफाइन किया जाता है लैटिन लैंग्वेज के यूज करने से। जहाँ लैटिन से भाषाएँ ली गई है या लैटिन से ली गई भाषा ज़्यादातर बोली जाती है, उसको हम लैटिन अमेरिका कहते हैं। उसमें भी स्पेनिश, पुर्तगीज ये फेमस है। देखो, रोमांस भाषा इसका नाम ही रखा गया है। रोमांस भाषा में सबसे ऊपर स्पेनिश आता है, फिर पुर्तगीज और फ्रेंच फ्रेंच आता है। तो जहां इस तरह का भाषा यूज किया जाता है उन एरिया को लैटिन, मुख्यतः उनको लैटिन अमेरिका कहते हैं। इस लैटिन अमेरिका के अंदर मैक्सिको भी आ जाएगा, ठीक है, मैक्सिको आ जाएगा क्योंकि मैक्सिमम यूज होता है। कोस्टारिका, ये सेंट्रल अमेरिका में ना, Costa Rica, El Salvador, Guatemala, Honduras, Nicaragua, Panama, ये सब आ जाएगा। साउथ अमेरिका के अंदर Argentina, Bolivia, Brazil, Chile, Colombia almost लगभग आ जाएगा। कैरिबियन के अंदर ये क्यूबा आ जाएगा, डोमिनिक गणराज आ जाएगा, प्यूर्टो रिको आ जाएगा। ये डोमिनिक हो गया, ये डोमिनिक हो गया, प्यूर्टो रिको हो गया, प्यूर्टो रिको। तो ये सब लैटिन अमेरिकी देश के अंदर आता है। तो लैटिन अमेरिकी देश बेसिकली जो लैटिन भाषा है उसके अधिक यूज करने के कारण वो भी रोमांस भाषा, खासकर स्पेनिश, पुर्तगीज और थोड़ा थोड़ा फ्रेंच जहाँ यूज होता है उसको हम लैटिन अमेरिकी देश करते हैं। और ये पूरा north north central and south America में फैला हुआ है। तो ये हो गया आपका लैटिन अमेरिका। अब बात करते हैं उस कंफ्यूजन की जो आम लोगों से लेकर खास लोगों के बीच में है, और वो कंफ्यूजन है इंग्लैंड, ग्रेट ब्रिटेन और यूनाइटेड किंगडम का। इंग्लैंड, ग्रेट ब्रिटेन और यूनाइटेड किंगडम का ये बहुत बड़ा कंफ्यूजन है। आप ठीक से देखिए पहले, और सबसे उसके पहले क्लियर एक चीज कर दें कि ये जो ग्रेट ब्रिटेन आप देख रहे हैं ना, ये ग्रेट ब्रिटेन एक आइसलैंड है, एक द्वीप है। इसमें इंग्लैंड जो देख रहे हो, लंदन जिसको कहते हैं इंग्लैंड, वो इसी द्वीप का हिस्सा है जो उसके साउथ में है। यूनाइटेड किंगडम की जब बात आती है तो ये सब मिल जाता है और बनता है यूनाइटेड किंगडम। तो ये कंफ्यूजन अभी आपका दूर हो जाएगा, एक एक टर्म को समझ लीजिए। सबसे पहले ध्यान रखिएगा कि यूरोप में यूनाइटेड किंगडम एक देश है। इस देश के भीतर ये जो यूनाइटेड किंगडम पूरा है, इस यूनाइटेड किंगडम के भीतर एक है ग्रेट ब्रिटेन।
दूसरा है नॉर्थ आयरलैंड, ठीक है, नॉर्थ आयरलैंड। अब यहाँ पर एक और चीज ध्यान रखना है कि ये जो ग्रेट ब्रिटेन है, एक्चुअली इसका ऑफिशियल नाम है United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. Northern Ireland क्यों कहते हैं? नॉर्दर्न आयरलैंड इसलिए कहते हैं कि साउदर्न आयरलैंड झगड़ा करके अलग हो गया और साउदर्न आयरलैंड एक स्वतंत्र देश है जिसको रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड कहा जाता है, ठीक है। ये एक अब अलग कंट्री, इसको ग्रेट ब्रिटेन से कोई लेना देना नहीं है। यहां तक क्लियर हो गया। अब ग्रेट ब्रिटेन और ग्रेट ब्रिटेन और किंगडम ऑफ आयरलैंड को मिलाकर 1801 में उसको एक किया गया। जब एक किया गया तो उसी समय से इसको यूनाइटेड किंगडम कहा गया। तो United Kingdom basically United Kingdom पूरा आयरलैंड को मिला के बना हुआ एक किंगडम था। लेकिन 1920 में क्या हुआ, 1920 में एक लड़ाई हुई और साउथ आयरलैंड जो था वो अलग हो गया। तो साउथ आयरलैंड जब अलग हो गया तो वो एक नया देश हो गया। उसके बाद का जो इलाका है वो अभी आज के डेट में United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland कहा जाता है। अब ग्रेट ब्रिटेन की थोड़ी कहानी सुनते हैं। ये आपका ग्रेट ब्रिटेन है। ग्रेट ब्रिटेन एक आइसलैंड है, अभी आपने पढ़ा। तो ग्रेट ब्रिटेन जो है वो उत्तर पश्चिम फ्रांस और पूर्वी आयरलैंड के एक द्वीप का नाम है, एक आइसलैंड का नाम है। इस यूनाइटेड किंगडम का जो टोटल यूनाइटेड किंगडम है उसका एक बड़ा हिस्सा ग्रेट ब्रिटेन का है, ठीक है। ये आप देख रहे हो पूरा का पूरा आइसलैंड ही है ना, बड़ा हिस्सा है। इसके अंदर तीन अलग अलग क्षेत्र हैं, इंग्लैंड है, वेल्स है, स्कॉटलैंड है। स्कॉटलैंड है। अब यहाँ पर जो जो ग्रेट ब्रिटेन का साउथ ईस्ट वाला हिस्सा है वहाँ आपको लंदन दिख जाएगा, इंग्लैंड दिख जाएगा। वेल्स इसका दक्षिण पश्चिम वाला हिस्सा है, ठीक है, वेल्स इसका दक्षिण पश्चिम वाला हिस्सा है और स्कॉटलैंड नॉर्थ की तरफ है, नॉर्थ की तरफ है। अब ध्यान ये रखिएगा जो वेल्स है और स्कॉटलैंड है वो इसी का पार्ट है, कोई मतलब कोई स्वतंत्र राष्ट्र नहीं है। स्कॉटलैंड कोई स्वतंत्र राष्ट्र नहीं है, वेल्स स्वतंत्र राष्ट्र नहीं है। लेकिन जैसे स्वराज की बात की जाती है ना, वो स्वराज इनको मिला है, सेल्फ गवर्नेंस का पावर मिला है, यानी आंतरिक गवर्नेंस के मामले में ये फ्री हैं। इंग्लैंड, की बात करते हैं। इंग्लैंड जो है वो साउथ के अंदर है, यूनाइटेड किंगडम का हिस्सा है। यूनाइटेड किंगडम में चार, जो टोटल यूके है उसका चार पार्ट है। पहला पार्ट इंग्लैंड है, दूसरा वेल्स है, तीसरा स्कॉटलैंड है, चौथा नॉर्दर्न आयरलैंड है। यानी चार एडमिनिस्ट्रेटिव इसका अलग-अलग पार्ट है, जिसमें एक फिर से इंग्लैंड है, दूसरा वेल्स है, तीसरा स्कॉटलैंड है, चौथा नॉर्दर्न आयरलैंड है। और सबको एक तरह से ऑटोनॉमी मिली हुई है। लेकिन ये सभी ग्रेट ब्रिटेन का, यानी जिसको यूनाइटेड किंगडम कहते हैं ना, यूके कहा जाता है, उस यूके का ये पार्ट है। तो आप जब इसको देखोगे इंग्लैंड को, तो इंग्लैंड कोई अलग देश ना होकर यूके का ही एक भाग है जो ऑटोनॉमस रूप से अपना काम करता है। तो हम लोग मोस्टली, हमें आदत होती है कि पूरे इलाके को हम इंग्लैंड कह देते हैं, तो इंग्लैंड कहना गलत है, ठीक है। इंग्लैंड, लंदन, ये सब जो, ये जो आप कहते हो ना, ये एक देश को डोनेट करता है, इंडिकेट करता है, जो कि एक स्वतंत्र देश लगता है, ये सही नहीं है। इट मीन्स कि जो ग्रे इंग्लैंड है वो, या मतलब इंग्लैंड जो है वो एक इसका पार्ट है, इस ग्रेट ब्रिटेन का पार्ट है। और ग्रेट ब्रिटेन किसका पार्ट है? Great Britain United Kingdom UK का पार्ट है। तो बेसिकली जो देश है वो यूके है, और वो भी कि, कौन UK? United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. तो होपफुली कि कंफ्यूजन क्लियर हो गया होगा। तो कंफ्यूजन क्लियर हो गया तो अच्छी बात है, और नहीं हुआ तो क्लियर करवाएंगे, क्योंकि ये चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। डिटेल में हम लोग आगे चलेंगे। अभी स्टे आप बस कंट्री क्लियर मुझे करना था, वो शायद आपका हो चुका है। मिलते हैं अगले वीडियो में।